धोरिया में पटवारी ने ग्रामीडों की जमीन का अने विक्ति के नाम किया सीमांकन ग्रामीडों ने तैसिल में दिया ग्यापन पेराड तेसिल छेतर के अंतर गताने वाली ग्राम पंचाय धोरिया से है जहाँ पर आज ग्रामेडों ने बताया कि उनकी गाउं धोरिया के हलका पर मौझूद पटवारी के मनमर्जी के चलते ना कोई नोटिस ना कोई जानकारी उनकी जमीन का सीमांकन ने लोगों को करवा दिया गया और रिश्वत ना देने पर ग्रामेडों के जमीन को तालाब में मिलाने की धंकिया भी दी जा रही है ग्रामिडों ने आरोप लगाया है कि बताया कि दबंगों से पैसे लेकर हम गरीबों की जमीन में दूसरे की जमीन निकाल रहा है पटवारी और हम काम में पैसे लेनी की मांग करता है और हर काम में पैसे लेने की मांग करता है उसका वेवार भी आपती जनक बताया जा रहा है हमारे द्वारा रिश्वत में पैसे ना देने पर हमारी समीन को दूसरों को सीमांकन करा दिया गया जबकि हम पचास साल से जिस समीन पर खेती कर रहे हैं हमारे नाम पर ऑनलाइन भी दर्जे उसके बावजूत पटवारी अपनी वनमर्जी से उसे दूसरों की जमीन बता रहा है ऐसे कई मामले सामने आ रहे हैं और लगातार पटवारी ग्रामीडों पर दबाव डाल रहा है इसकी शिकायत ग्रामीडों ने बैरार तैसिल और अनुवी भाग्य अदिकारी पहुरी शिवदयाल धाकर के यहां आविदन देकर की गई है आगे देखना ये होगा कि ऐसे पटवारियों पर वरिश्च दिकारियों द्वारा मामला संग्यान में पहुचते की कोई कारेवाही की जाती है या पर नहीं पटवारी का मनमर्ची रवया ऐसे ही चलता रहेगा आपकी जमीन दूसरे को नाप दी आपकी जमीन दूसरे को नाप दी आपको सूचना दी किया पटवारी ने कर दे बक्त दी मैं तो कर नहीं था तो पर भी सिमांकर किसके ने की यादा आपकी जमीन में स्वावारी हो आपको सूचना नहीं थी इन पहरा दूसरे कर रहा है करी रहा है ठीक है कि नाधी जमीन की कर रहा है फिर में यंदे जमीन के लालाजी को क्या नाम लालाजी का कपल अच्छा ओर ठीक है किया प्रिशान ही है वाई आपको कोई सुचना नहीं तीव थी है आपको यृण से अपने जमीन में सीमा नहीं कर रहा है किस गाउंगी जन्दरिया गें ग्राम दउरिया कि तैसिल बहराया